हेलो चिल्डरन हाउ आप सब बहुत अच्छे होगे चिल्डरन आज हम पढ़ने वाले हैं जॉन होवर्ड पेंट की बहुत प्याड़ी सी पोयम हो स्वीट हो इस पोयम में इनोंने ये लिखा है कि घर हमारा सबसे अच्छा होता है चाहे हम जहां पर भी घूम कर आए हमें फा महल हो राज महल हो कुछ भी हो कितना भी सुन्दर जगह हो चलो बच्चो अब हम देख लेते हैं इस पोयमों उने कैसे इस बात को मतलब एक्सप्रेस किया है अपने फीलिंग्स को कि होम सबसे अच्छा होता है अपना घर सबसे अच्छा होता है ओके में प्लेजर्स एंड प्लेजर्स एंड पैलिस ने बच्चो कि में प्लेजर्स एंड पैलिस एंड पैलिस होता है। देखो कितना भी सुन्दर कितना भी अच्छा कितने भी अच्छे जगह पर हम घूम ले जो हमें बहुत प्लेजर देता है आनन देता है यह कोई बहुत बड़ा महल हो पैलेस बोलते है न तो पैलेस हो महल हो कहीं पर भी हम घूम के आए कहीं पर भी जाए कितना भी हमबल हो ब जो घर में सुकून मिलता है, वो हमें वहाँ पर नहीं मिलता. A charm from the sky seems to hello was there, which seek through the world is near, met with elsewhere. अभी यह बोल रहे हैं कि जो खुबसूरती, जो मतलब hello मतलब होता है बहुत ही holy चीज जो बहुत पवित्र होती है, जो हम आकास में देखते हैं, तो हमें बहुत अच्छी चीज देखती है, जो हम ऐसा महसूस होता है, कि इतना अच्छा है, कितना holy place है, कितना अच्छा लग रहा है, वो चीज ठीक है, वो हमें सिर्फ अपने घर में मिल सकता है, और कहीं भी नहीं मतलब कहनेगा यह बचो जो आकास में जो सकाइ में देखने पर जो बहुत अच्छी चीज़े दिखती है जो सुकून मिलता है वो सुकून हमें हमेशा बस और बस कहां अपने घर में मिलता है और कहीं पर भी वो नहीं मिल सकता ओके सुन मेरा आप लोग को Home, Home, Sweet Home There is no place like home Oh, there is no place like home इस पे मतलब जोर दे रहे हैं इस बात पे कह रहे है कि घर, सबसे प्यारा घर इस दुनिया में कोई ऐसी जगह नहीं है जो कि घर के जैसा हो कोई भी ऐसा जगह नहीं है जो हमारे घर के जैसा इतना प्यारा हो अब देखे An exile from home splendor dazzles in vain Oh, give me my lovely thatched cottage again The birds singing galley That come at my call Give me them and the peace of my dearer than all अब यहाँ पे पोईट पोल रहे हैं बच्चों जहां से सुनिये अगर हम घर से दूर होते हैं बहुत दूर होते हैं अपने घर से तो देखो हम मालों कहीं पार्टी मना रहे हैं कहीं घुमने फिरने गए हैं बहुत ही splendid जगह हो बहुत dazzling चीजे हो मतलब बहुत शांदार हो बहुत attractive चीजे हो पर वो फालत हुए इन्वेन मतलब एकदम बक्वास बेकार की है वो आनंद नहीं मिलता जो हमें हमारे घर में मिलती है बहले हम वहाँ पर हैं बहुत अच्छी जगह पर अगर हम घर से दूर बहुत अच्छी जगह पर हैं ठीक है बहुत वो splendor हो बहुत dazzles मतलब जो बहुत हमें खुशी दे बहुत शांदार हो पर वो सारी चीज़े एकडम से वो इन वेन मतलब एकडम बेकार होती है पर कहने का मतलब यह है कि वो चीज हमें हमेशा के लिए नहीं रहता हमारे साथ और हमें वो मज़ा नहीं आता है जो हम बहुत मतलब हमारे पास अगर नहीं भी है हम अगर जोपड़ी में भी हैं कॉटेज में है हम अगर छोटा सामारे घर है तो जो सुकून हमें हमारे घर में मिलता है ना हमें वो बड़ी सी महल में ऐसे जगों पे हमें नहीं मिल सकता तो यह बोल रहे हैं कि मेरा क्या चाहिए गिमी माय लोली कोटेज अगेन बोल रहे हैं कि मेरा वो जुका हुआ कोटेज जिसका जो छथ है ऐसे जुका हुआ है लोवली तो डाउन ऐसा मतलब नीचे जुका हुआ है वो मुझे वापस दे दो मुझे वही चाहिए मुझे उसी में शुकून है मुझे और कहीं पर नहीं अच्छा लगता है और बर्ड सिंगिंग गैली मतलब बोल रहे हैं कि वहां पर जो चुणिया लोग गाती रहती है खुशी-खुशी गैली मतलब हैपिली ओके गाती है तो मैं एक पर उनको आवास देता हूं वो लोग आ जाते है मेरे पास आ जाती है मुझे बहुत मज़ा आता है उन लोग के साथ तो वो मुझे चाहिए give me them मुझे वो लोग को मैं मुझे देर मेरे मेरे को टेंश वर मेरे वो सब घर के असपाथ जो बड से व जो मेरे घर में जो सुकून है वही मुझे चाहिए अगे और पीस ओफ माइन और मुझे जानल के चाहिए मारा माइन इसम जो पीस आएगा वह हमें घर में और हमारे जो प्रिय लोग मतल्य हमारे जो ममी डैडी भाई बहें जो सब लोग है उससम जांद ऑर इसके लिए तो घर में जाना होगा कि हो म्हीच हो में नीज teaching vos jae सटों धेर्टन प्लेश लाइक हो मैं यह बातम व्लेश्य स्टों रहा है कि अहरा है कि दुनियामें को सथ जगह नहीं है घर के जैसा जो भर मैं मिलता है प्यायार जो सुकूर वहमें कहीं मिल सकता चे नेक्स स्टैंजा देख लेते हैं I gaze on the moon as I tread the drear wild and feel that my mother know things oh of her child as she looks on that moon from our own cottage door through the woodbine whose fragrance shall cheer me no more I guess my is shocked if my spouse at मतलब देखता हूँ देखता हूँ जलते हुए मैं रहे मतलब यहां पर जहां पर वह इसमें है रही कि घर से बाहर रहें मतलब कर दूर गये तो बोल रहें नेचर के आसपास ठीक है वहां पर कि मेरी मा जो है ना मेरी मम्मी जो है ना अपने बच्चे के बारे में सोच रही है अपने बच्चे मतलब मेरे बारे में पोट बोल रहा है कि मेरी मम्मी मुझे असा लग रहा है कि मेरी मम्मी जो है ना अपने बच्चे मतलब मेरे बारे में सोच रही है और और पता है क्या वुट बाइन हुज इसका मदभ खुश्बू तारे प्लान होता है इसकी फ्रेग्रेंस चलो बहुत अच्छी होती है पर यह मुझे खुशिया नहीं को खुशीन दे पा रही है मतलब मिल घर जाना है वहाँ जहां मेरी मम्मी मेरा अंतजार कर रही है, मुझे मेरी राव देख रही है, मुझे तो मेरी मम्मी चाहिए, मेरे घर के आसपास की चुड़ियों की आवाज, यह सारे चीज़े, जिसका कि आप पहले वाले स्टेंजर में आपने देखा था, तो वो बोल रहे है कि मुझे मेरी घर की याद आ रह है, और असा लग रहे है, उनकी मम्मी उनकी बारे में सोच रही है, ओके, होम, होम, स्वीट, स्वीट होम, there is no place like home, oh there is no place like home, बोल रहे है, घर, घर, प्यारा प्यारा घर, दुनिया में कोई भी ऐसा जगह नहीं है, घर की यह सा इतना प्यारा, इतना सुन दे जहां पे Doty, ऑपए अच्छा लगता है, गर पे अगरम रहते हैं, तो पापा, पास में रहते हैं, अच्छा दे सकन है, च्छा आहई है, का पापा का मतलब स्माइल हम देखते हैं ना पापा की स्माइल के बीच हम रहते हैं और जो मम्मी है तो मम्मी क्या करती है सूथ है बेगायल मतलब मम्मी का जो प्यारा सा टच है ना कैरिस मतलब जो प्यारा टच है बहुत लवली टच मा का है वो बहुत ही कैसा लगता है ममी आनन स लtantन देता बहुत हमें आनन देता है तो मतलब हम घर पर रहते हैं तो पापा के इस्माइल के बीच हम रहते हैं ममी हमें प्यार से टश करती है लाड़ करती है जो हमें बड़ा आनन देता है बहुं होट शुकून देता है Let others delight, meet new pleasures to roam But give me, oh, give me the pleasures of home Home, home, sweet, sweet home यह बोल रहे हैं, पोट यहां पे भाई, जिसको बाहर का आनन्द चाहिए, डेलाइट चाहिए वही घुमे, इधर उधर, वही रोम करे, यहां, वहां आए जाए मुझे तो बस मेरा घर चाहिए, मेरे घर का वो प्लेजर चाहिए वो खुशी आनन्द चाहिए, मुझे मेरा घर चाहिए घर, घर, प्यारा प्यारा घर There is no place like home, oh, there is no place like home इस दुनिया में कोई भी ऐसा जगह नहीं है घर के जैसा, जहां पे हमें किशान के मिलती है तो दी, I'll return, oh, abundant with care Their heart, dearest, solace will smile on me there No more from their cottage, again will I roam Be it ever so humble, there is no place like home Home, home, sweet, sweet home, there is no place like home Oh, there is no place like home अभी आपट बोल रहे हैं बच्चो की दी मतला बच्चो यह होता है, ठीके? मैं लोटूँगा, तुम्हारे लिए वापस आऊंगा मतलब वो अपने घर को और अपने घर के आसपास के माहौल को नेचर को, अपने मम्मी को, अपने पापा को, सबको मतलब बोल रहे हैं कि मैं लोटूँगा तुम्हारे लिए मतलब जब लोटूँगा तो मेरे ऊपर बहुत सारा बढ़न यह सब लेकर आऊंगा, टेंशन लेकर आऊंगा तो अब यह बोल रहा है कि जो मेरा जो हार्ट है ना, जो हार्ट्स डिरेस सुलेस विल स्माइल आउन मी देर, कि मैं घर पर आजाओंगा तो मुझे बहुत सुकूर मिलेगा, कोई भी मुझे ऐसा टेंशन देने वाला नहीं रहेगा, मेरे घर वाले जो है, मेरे जो बहुत सब डियर वन है, वो लोग के बीच में रहूंगा, तो मैं स्माइल करूंगा, खुश रहूंगा, अब मैं दु कैसा भी रहे, लेकिन हमारा जो घर है घर से अच्छा कोई भी ऐसा प्लेस नहीं होता है, कुछ भी कितना भी वो प्यारा रहे, लेकिन वो घर के जैसा अत्मत घर की जगह नहीं ले सकता है, तो घर घर स्वीट स्वीट घर, और फिर से बोल रहा है हमेशा की तरह, there is no place like home, oh there is no place like home, घर के जैसा कोई भी और असा जगह नहीं है, जहाँ पे हमें इतना शुकूर मिले, शांती मिले, I hope बच्चो आपको पसंद आया होगा, समझ में आया होगा, तो मिलते हैं next video में, ओके, तब तक के लिए, बाइ-बाइ, थैंक यू,